बुद्ध, शुक्र और राहू की अगर किसी के भी चार्ट में यूति हो तो इसका कैसा प्रभाव रहेगा आज इसके बारे में हम बात कर रहे हैं इससे पहले हमने और भी काफी सारी यूतियों के बारे में बात की है और काफी सारी यूतियों के वीडियो अभी बच्चे वे भी है तो तीन ग्रहों की जो यूति है वो काफी ज़्यादा खास है और किसी भी भाव में जब ये बनती है तो इसका प्रभाव बहुत ज्यादा पड़ता है, बहुत strongly पड़ता है, और आपको चार्ट में इसका जो analysis है तेन ग्रहों की यूति का, वो काफी सावधानी के साथ करना चाहिए, क्योंकि इसमें तेन तेन ग्रह एक साथ होते हैं, तो उनका किसी का ज्यादा प्रभाव रहत जाते हैं, तो इन दोनों के ही गुणों में वर्दी हो जाती है, विशेज कर शुकर के गुणों में तो बहुत ही ज्यादा वर्दी देखने को मिलेगी आप लोगों को, तो जब भी इस परकार की यूति होगी, तो यहाँ पर बुद्ध है, तो यहाँ चतुराई भी है, य लेकिन जितनी अच्छी यह यूति है, उतनी यह खराब यूति भी है, क्योंकि इसमें जातक उन चीजों की तरफ या उन कारियों की तरफ चला जाता है, जिनको समाज या हमारे जो लोग हैं, कम्यूनिटी में, वो अच्छी नजर से नहीं देखते, जो गंदे कारिये हैं, जो वरजित कारिये हैं उनमें ये जातक को fame देता है तो इस परकार की UT में अक्सर आपने देखो अगर जो भी पॉर्ण स्टार वगरे जो काम करते हैं फिल्म इंडिस्ट में या जो ऐसे वरजित कारियों की तरफ रुजान ज्यादा रखते हैं तो इस परकार की UT हैं उनके चार्ट में अक्सर देखने को मिलेंगी अब अगर UT इस परकार की है तो हम चर्चा तो जरूर करेंगे क्योंकि चर्चा करने में कोई सरम की बात नहीं है और जिस परकार की यूटी होगी जिस परकार के उसके प्रभाव होगी उस परकार की ही अमारी चर्चा भी होगी तो देखा जाए तो इस यूटी में आपको ये देखना ज़री है कि शुक्र कितना राहू के नजदेख है और राहु का जो प्रवाव है वो दोनों पर बुद्ध और शुक्र पर कितना ज़्यादा पढ़ रहा है कितना कम पढ़ रहा है और इस यूति में दोनों के बीच में कौन है तो अक्सर आपको यहां पर बीच में राहू भी देखने को मिल सकते हैं, बीच में आपको बुद्ध भी देखने को मिल सकते हैं दोनों के, तो यहां आपको इसको ठीक से देखना पड़ेगा, इसके अलावा आपको यहां पर बल देखना पड़ेगा, लेकिन यहां राहू के जुड़ी हुई चीजों को प्राप्ट करने के लिए अपनी पूरी सक्ति लगा देगा, अपनी पूरी छमता लगा देगा, वो काफी जदा ओप सेशन में आ जाएगा, इसी तरीके से ये जो यूती है, एक फिल्म इंडिस्ट्री में जातक को बहुत अच्छी फेम दे सकती ह इस परकार के जातक बहुत अच्छे सिंगर हो सकते हैं, बहुत ही अच्छे डांसर हो सकते हैं, इस परकार के जातक बहुत अच्छे इतिहासकार बन सकते हैं, मानव विज्ञानी बन सकते हैं, टेलेंट इनमें एक्स्ट्रा ओर्डिनरी होगा, तो जो भी आपका लेवल है, study का या जो भी आपकी creativity का level है वो ऐस आमाने होगा बहुत ही जादा और राहू इस्तित होने की वज़े से आपको out of the box चीज़ें मिलने की संभावना रहती है लेकिन इस यूति को हम काफी नकरात्मक नजरिये से या काफी नकरात्मक द्रश्टी से इसलिए भी देखते हैं क्य जुकावा रहेगा जो वर्जित हैं या जिनके लिए समाज लावनी करता जिनको गंदी नजर से देखा जाता है बुरी नजर से देखा जाता है इसी तरीके से इस प्रकार की यूतिब में जात्तक विदेशी सेयंसकर्ती की तरफ सबसे ज्यादा अकर्षित होगा वो प्रकार के आधते अपनाते हैं परकार के तरीके जातक अपनाएगा अंतर जात यह भीबाहे लव इन रिलेशनिप परकार की जिविझे उनमें ज्ज़ादा जातक्का रूजान रहेगा तो इस परकार के जातक कोई drugs वगरे का seven करने वाले या वो बहुत ज़्यादा नसा करने वाले हो सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा drink करने वाले हो सकते हैं, तो इस परकार के जातकों में बुरी प्रवर्तियां होंगी, लेकिन ये यूती क्योंकि बहुत ही strong प्रभाव create करती है, तो ये जातक relationship म भी उतने सफल अपने जिवन में नहीं होते हैं, अक्सर इनको marriage के पहले और marriage की बाद दोनों जगे इनको affairs का सामना करना पड़ता है जिवन में और कभी-कभी इस परकार के जातकों की बदनामी भी हो जाती है, अब यहाँ शुक्र और बुद्ध राहो की साथ हैं, तो जात काफी चतुर होगा, काफी talented होगा, चालाख होगा, decision making में काफी fast होगा, तो शुक्र और बुद्ध के राहो के साथ बैठने की वज़े से आपको धन में निपन बनाता है, यानि आपको काफी धनी बनाता है, तो जिवन में वो सब कुछ आपको देता है, जिसके आपको अव देखा जाए तो इस परकार के जातकों को अक्सर ऐसंतुस्ठी देखा जाएगा, अब अगर ये यूति आपके लगन, पंचम या फिर आपके सब्तम भाव, अस्तम भाव या फिर बारवे भाव में बन रही है, और अगर मान लिजे इस यूति में ज्यादतर अगर राहू क या फिर शुकर की इस्तति बहुत जादा खराब है, तो यह निश्चित है कि आपको रिलेस्टिप में बहुत ज्यादा प्रेसानी का सामना करना पड़ेगा, यहां तक कि आपको डिवॉर्स तक की इस्तती बन सकती है, अगर ये यूति आपके सब्तम भाव में बन रही हो, अब जिस भी भाव में ये यूति आपके बन रही हो तो उस भाव से समंदित जो आपको result मिलेंगे वो काफी extraordinary हो सकते जैसे कि माली जी किसी के लगन में अगर ये यूति बन रही हो तो वो काफी ज़्यादा attractive होगा यानि normal से भी बहुत ज़्यादा attractive तो लोग काफी attract होंगे और वो opposite sex को बहुत ज़्यादा attract करेगा अब अगर इस परकार की इस्तियों की कुंडली में बनती है तो उनको luxury चीजों की तरफ साथ सज्जा की तरफ ज़्यादा लेके जाती है और उनमें romance के जो लक्षण काफी ज़्यादा होते हैं पुरुसों में भी romantic इस्तियां ज़्यादा देखने को मिलेंगी इसी परकार से बुद्ध साथ है तो यहाँ पर कुछ romantic समवाद भी सामने आ सकते हैं इसी परकार से romantic communication में जातक काफी ज़्यादा लगा हुआ हो सकता है तो यह यूती जितनी अच्छी है उतनी ही यह खराब यूती भी है देखा जाए तो लेकिन अब आपके चार्ट में यह कौन से भाव में बन रही है कौन सा आपका भाव से सबसे ज़्यादा परभावित ह रहा है और इस से opposite भाव कौन सा है यानि जिसके लगन में यह बन रही हो उसके सब्तम भाव को यह तीनों ही ग्रह देखेंगे तो सब्तम भाव पर भी इसका प्रवाव पड़ेगा साथ में एक चीज़ और यहां पर है क्योंकि अब यह यूती दोनों की राहु की साथ है श अंतुस्ति नहीं देखने को मिलेगी तो यहां अगर जातक के सब्तम या फिर लगन में यह यूती बनती है तो काफी बार जातक को कंफिजन में डालती है काफी बार उसको परेशान भी करती है हलंकि काफी कुछ यह यूती आपको परदान भी करती है तो यह यूती दोनों ही प्रकार से देखा जाए अच्छी या बुरी तो दोनों ही प्रकार की कही जा सकती है